बिसम्मिल आयरमान रहीम तोड़े विल डू एक्साइस टू बी ओके जी फरस्ट और फॉल मुझे कुछ इंट्रड़क्शन देना है आपको जैसे मैंने आपको पहले डेफिनिशन लिखवाई हुई हैं पेज नमबर 23 ओपन करेंगे प्राइम और फ्राइम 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 और फ् that is 1 and the number itself like 2 एक तो इसका 1 फेक्टर है वान इस पर जाता है दूसरा इस तू नबर इटसेल्फ यह सिफ दो फेक्टर है यह हमारा प्राइम नंबर है we can say if a number cannot be divided exactly by any other number except 1 और इसे फ्राइम नंबर ठीक है जो नंबर अपने इलावा किसी और पर डिवाइड नहीं होता ठीक है व तो किसी और टेबल में नहीं डिवाइड होता इसलिए 7 टेकिन जो है वो हमारा प्राइम नंबर है यहां पर हम देख लेते हैं 1 का सिर्फ 1 है that is a junior 2 तू के बाद 2 के हमारे factors क्या है 1 & 2 3 के 1 & 3 अब 4 के हमारे factors क्या है 4 जो हमारा 1 के table में भी जाता है 2 के table में भी जाता है और 5 है 5 1 & 5 सिर्फ 1 के table में जाता है और itself अपने आप पे जाता है तो यह मारा प्राइम नंबर है इसी तरह यह सारे आप देख लें 6 है 6 1 2 3 6 है तो यह हमारा composite नंबर है जैसे 7 है यह हमारा prime नंबर है 7 के बाद हमारा 11 13 & 17 17 के बाद हमारा आता है 19 प्राइम नंबर है ठीक है अ बचते हैं next page पे यहां पे हमारे हैं co prime numbers ठीक है page number 24 co prime number now look at the pair of the numbers 2 and 3 just what are the factors अब 2 के factor क्या है 1 & 2 2 3 के factor क्या है 1 & 3 अब कोई भी दो ऐसे numbers जिनका सिर्फ one common factor हो ठीक है one common हो तो हमारे co prime numbers होंगे ठीक है there is only one common factor here that common factor is one two numbers which have only one as their common factor are called co prime numbers for example 9 & 16 9 के factors क्या होंगे one one के table में जाता है three के table में जाता है और nine के table में जाता है 16 के factor क्या है one के table में जाता है two four eight and sixteen के भी table में जाता है अब इन दोनों में common जो है हमारा सिर्फ one है one के लवा और कोई common factor नहीं है तो nine or sixteen हमारे co prime number है ठीक है next page पे आज़े page number 25 है इसमें इनोंने यह बताया हो है कि आप कैसे color करेंगे color करने के बाद जैसे नों यह sequence बताए है sequence से आप इस box को color करेंगे तो जो remaining आपके बचेंगे व आ जाते है exercise की तरफ ठीक है इस page पे भी उनोंने आपको definition बताई है composite number की composite means made up of several or many different parts यानि कि जिसके बहुत ज़्यादा जो है वो factors हो सकते हैं तीन या तीन से ज़्यादा हो सकते हैं वो सारे हमारे composite factors होते हैं ठीक है आ जाते है exercise की तरफ page number 27 है exercise 2 भी है class पर को date लिखेंगे fill in the blanks ठीक है सबसे पहला question है हमारा fill in the blanks composite number have more than dash factors तो उनके कितने से ज़्यादा factors होते हैं 2 से ज़्यादा factors होते है तीक है each prime number has is exactly two factors इसके सिर्फ two factors होते है एक one होते है और एक number itself होता है dash is neither prime nor a composite number तो that is a one number जो के ना prime है और ना ही composite number है 50 is a dash number 50 के end पर देखेंगे सबसे पहले हमारा क्या है वो even number है so it is a composite number सिर्फ हमारा two है जो even भी है और prime भी है इसके लावा जितने हमारे even number है वो सारे composite number है every prime number except dash is odd two के लावा हमारे जितने numbers है वो odd है prime number सिर्फ two हमारा वाहिद ऐसा number है जो even भी है और prime भी है state whether the following are true or false हमने statement बतानी है true है या false है 10 is a prime number क्या 10 prime number है इसके factors सिर्फ दो है one and ten नो इस यह टू के टेबल में पी जाते है और five के पी टेबल में जाते है इसके four factors है so it is a false statement 1 3 and 13 are factor of 13 13 के factors क्या है 1 3 and 13 no 13 is a prime number इसका सिर्फ 1 and 13 two factors है this is also false 8 is a composite number because it has four factors check कर लेते हैं 1 के टेबल में जाता है 8 2 के टेबल में जाता है 4 के टेबल में जाता है और eight के टेबल में जाता है so it is true it is a composite number d part है 45 is a composite number क्या हमारा 45 composite number है यह one and 45 के लबा किसी ओटेबल में जाता है yes यह 3 पे भी जाता है 5 पे भी जाता है तो it is a composite number true है 18 is a prime number because it has two factors only क्या हमारा 18 prime number है जिसके सिफ two factors है जेख लेते है 18 1 के टेबल में जाता है 2 में जाता है 3 में जाता है 6 में जाता है these are more than two factors so it is false statement question number 3 है select the correct answer from the given option the smallest prime number जो सबसे छोटा prime number है वो कौन सा है that is 2 the composite number have composite number के पास है one factor two factor more than two factor या uncountable factor तो यह हमारा more than two factors होते हैं जो हमारे composite number होते हैं the largest prime number less than 30 30 से छोटा जो हमारा prime number है 30 से छोटा वो कौन सा होगा तो क्या हो 23 है 29 है 21 है यह 20 है तो हम देख लेते हैं 23 इस प्राइम नंबर 20 इस नॉट प्राइम नंबर 21 इस नॉट प्राइम नंबर 29 इस अ प्राइम नंबर even number a factor of 50 या composite number तो देख लेते हैं 47 क्या 47 47 और वन के लवा किस जोटेपन में जाता है 6 7s are 42 6 8s are 48 no 47 जो है उसके सिफ दो ही factors है 1 और 47 so it is a prime number 38 is a composite number prime number multiple of 9 and odd number so compose it is a composite number because it has more than two factors 1 भी है 2 भी है और 19 भी है तो इसके more than two factors है अब आ जोता है next page के उपर page number है हमारा 28 तो page number 28 के पर है check whether the numbers given in the table below are prime and composite number better जो आपने प्रीवियस पे टेबल पे colors किये हो में आपको वहाँ से पता चल गया होगा कि prime number खौन से हैं तो यह question जो है question number four and five five में आपने क्या पताना है को prime numbers कि जिन इन दोनों sets में से सिर्फ one जो है वो common हो ठीक है one common factor हो ठीक है दोनों का तो यह question number four and five is for your homework okay thank you